नमस्कार दोस्तों, स्टॉक मार्केट स्टडीज़ में फिर से एक बार आपको बहुत बहुत स्वागत है। तो आज मैं फिर से आपके सामने कुछ इंपॉर्टेंट कंपनी के अपडेट शेयर करने वाला हूं, तो इस वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिएगा और अभी तक अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर कर लीजिएगा। कंटिन्यूसली इन्फॉर्मेशन और अपडेट्स पाने के लिए इसी चैनल के ऊपर बने रहिएगा। तो चलो देख लेते हैं कौन सा कौन सा कंपनी है इस वीडियो के अंदर। फर्स्ट जो कंपनी है जिसका नाम है रिलायंस इंडस्ट्रीज। इसके ऊपर मुझे बहुत आ, सारे कमेंट्स किया गया कि सर आपके क्या व्यू है रिलायंस इंडस्ट्रीज के ऊपर, जरूर मुझे कमेंट्स करिए। तो चलो मैं डायरेक्टली आपको टेक्निकली चार्ट पैटर्न के ऊपर लेके जाता हूँ, क्योंकि कंपनी का जो रिजल्ट आया क्वार्टरली, अभी तक फाइनली रिजल्ट जो रिजल्ट है वो अपडेट में आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ, वहाँ पे अभी तक अपडेट नहीं हुआ। आप देख सकते हैं Reliance quarter three result live Jio, आप देख सकते हैं Jio post net profit 5000 crore के आसपास, 12% के आसपास यहाँ पे high growthable profit year of year basis देखने को मिले। तो रिलायंस ने हमेशा एक अच्छा खासा रिजल्ट पब्लिश किए हैं, हमेशा एक प्रॉफिटेबल बिजनेस करके आए हुए हैं। तो इसमें दोहरा ही नहीं है कि कंपनी आ, कुछ खास परफॉर्मेंस हमेशा करे ना करे, कंपनी में हमेशा ग्रोथेबल सिचुएशन देखने को मिल जाते हैं। अभी देखिए रिलायंस जियो के ऊपर, सॉरी रिलायंस इंडस्ट्रीज के ऊपर एक अपडेट मैं आपके साथ शेयर करूंगा। आप ध्यान से देखेंगे तो यहाँ पे एक पैटर्न क्रिएट हुआ, जो पैटर्न कुछ इस तरीके से बना, बहुत दिनों के बाद एक कप बना और उसके बाद एक हैंडल पैटर्न क्रिएट हुआ। तो cup with handle pattern finally create हुआ और फाइनली इसके ऊपर क्या हुआ, यहाँ पे ब्रेकआउट भी हुए। देखिए जब भी ब्रेकआउट हुआ तो ब्रेकआउट के बाद एक कंफर्मेशन चाहिए था, तो इस कैंडल ने ब्रेकआउट किया और नेक्स्ट यहाँ पे जो कैंडल है इस कैंडल ने कंफर्मेशन कर दिया। तो कंफर्मेशन करने के बाद यहाँ पे एंट्री बन चुके थे। अभी देखिए धीरे धीरे करके मार्केट एक प्रेशराइज में है, उसके बाद भी देखिए रिलायंस एक पॉजिटिवली कैंडल को अपर साइड में ट्रेड कर रहा है। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है जिस तरीके से इतने दिनों के बाद, इतने दिनों के बाद एक रेंज को ब्रेकआउट किया, around three years two years plus इतने दिनों के बाद एक रेंज को ब्रेकआउट किया, तो एक बड़ा सा जर्नी तो वो दिखाएंगे। तो जर्नी कितने होने वाला है? तो एंटी लेवल से अगर मैं टारगेट लेवल तक देखूँ तो ऑलमोस्ट 23% के आसपास टारगेट मिलने का चांसेस है। तो एक आ, बड़ा अचीवमेंट होगा ऑब्वियसली। तो मेरे हिसाब से मैं आ, इसके ऊपर कंटिन्यू जरूर करूंगा, क्योंकि मेरे एंटी लेवल इस लेवल में है, मैं पहले बोल चुका हूँ। पिछले एक वीडियो में मैं आपके साथ डिस्कशन किया था और मैंने एंट्री इसलिए लिया क्योंकि कंपनी का अच्छा खासा रिजल्ट के साथ साथ कंपनी की एक पॉइंट्स मैं आपके साथ जरूर शेयर करूंगा। वो आप पॉइंट्स देखेंगे तो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा as a balance sheet. Balance sheet में ध्यान से देखिएगा, कंपनी के ऊपर सी डब्ल्यू आई पी, जिसके ऊपर कंपनी लगातार पैसा लगाते आ, मतलब लगातार वो पैसा लगाते आए हुए। तो इसका मतलब कंटिन्यूसली जो कंपनी खुद के बिजनेस के ऊपर, प्रोसेसिंग के ऊपर कंटिन्यूसली पैसा लगाते जा रहा है, तो कुछ ना कुछ तो ग्रोथ हमेशा होगा। हाँ, जो लोग बोल रहे हैं कि सर कंपनी के पास कर्जा है, कर्जा कितना है? सिर्फ पॉइंट फोर टू परसेंट के आसपास, ना के बराबर कर्जा है। तो इसमें चिंता वाला बात कोई नहीं है, क्योंकि जो डेप्थ ऑफ इक्विटी है तो एक प्लस पॉइंट के हिसाब से जरूर देखना चाहिए। तो एक अच्छा खासा पॉइंट ऑफ व्यू से देखा है तो पॉइंट फाइव जीरो के नीचे, पॉइंट फाइव जीरो के नीचे है तो मतलब अच्छा खासा डेप्थ ऑफ इक्विटी देखने को मिले। तो इसी कारण की वजह से मैं इस कंपनी के ऊपर ट्रेड लिया और कंटिन्यू कर रहा है, क्योंकि इन्वेस्टर भी इस कंपनी के ऊपर कंटिन्यू कर रहा है, कोई भी माल बेचने के लिए तैयार नहीं है। हाँ, छोटे मोटे क्वांटिटी यहाँ पे F S, sorry D S के पास क्वांटिटी यहाँ पे लूज होता देखने को मिले, उसका डायरेक्टली फ़ायदा जो है वो ऑब्वियसली एफ I S ने उठा लिया और उसके साथ साथ पब्लिक ने भी कुछ क्वांटिटी ऐड किए। तो छोटे मोटे क्वांटिटी इस तरीके से इधर उधर होता रहेंगे तो इसमें बड़ा फ़र्क आपको नहीं दिखेगा। तो इस कंपनी के ऊपर आप कंटिन्यूसली फ्यूचर के लिए भी सोच सकते हैं एज ए लॉन्ग टर्म के लिए, क्योंकि 21% के आसपास कंपनी आपको एवरेज, एवरेजली रिटर्न दिया है लास्ट टेन ईयर्स और लास्ट फाइव ईयर्स में। तो इससे बड़ी चीज़ और कुछ हो नहीं सकता। कंपनी के ऊपर आपके क्या डिसीजन है मुझे जरूर कमेंट्स करना, क्योंकि कंपनी जिस तरीके से म्यूचुअल फंड ने लगातार अगस्त मंथ से बाइंग स्टार्ट किया है, आज तक म्यूचुअल फंड ने एक कोई भी एक मंथ में सेल ऑफ नहीं किया, कंटिन्यूसली बाई करता चला गया। तो रिलायंस इंडस्ट्रीज़ के ऊपर एक ही बात कहूँगा कि मेरे ये जो पैटर्न्स जहाँ पे क्रिएट हुआ है उसके ऊपर मैंने जो टेल लिया वो मेरा खुद का ओपिनियन है। आप अगर टेल लेना चाहते हैं तो प्लीज़ आपके ओपिनियन के हिसाब से काम करिएगा। तो नेक्स्ट जो कंपनी है उसका नाम है IRCTC। इसके ऊपर भी एक शानदार तरीके से एंट्री बना और मैं एंट्री ले चुका हूँ और मैं पिछले दिनों में ही एंट्री लिया हूँ। क्यों लिया हूँ, चलो मैं सबसे पहले चार्ट पैटर्न आपको दिखा दूँ। देखिए फाइनली बहुत दिनों के बाद पहले यहाँ पे एक एंट्री लेवल बना था, पहले यहाँ पे एक कप विद हंड्रेड पैटर्न बना था और फाइनली उसका टारगेट अचीव हो चुके हैं। और उसके बाद देखिए फिर से एक बार एंट्री बना, फिर से मैं आपको बोला था कि इस लेवल में अगर कप विद हंड्रेड पैटर्न्स बने तो फिर से एक बार एंट्री बनेगा, तो फाइनली एंट्री बना। और एक, एक चीज़ों को ध्यान रखना, ये जो एंट्री बना है टारगेट होने का चांसेस बहुत हाई है, क्योंकि प्रीवियस जो इसका लाइफ टाइम का जो इसका हाई है उसी हाई के नीचे इसका टारगेट बना है, तो हायर पॉसिबिलिटी है उस टारगेट को अचीव कर सकते हैं। अभी देखिए जब cup with handle pattern complete हुआ तो हुआ क्या, आप देखेंगे तो यहाँ पे देखिए जो हैंडल पैटर्न क्रिएट हुआ उसके बाद यहाँ पे ब्रेकआउट हुआ और इस कैंडल ने ब्रेकआउट कंफर्मेशन किया। और ब्रेकआउट कंफर्मेशन करने के बाद देखिए नीचे तो आए थे मगर वही सपोर्ट लेवल में एक हैमर जैसे कैंडल पैटर्न क्रिएट हुआ। तो जब इस तरीके से हैमर कैंडल पैटर्न क्रिएट होता है और उसके बाद अगर, अगर आप देखेंगे तो एक हाई वॉल्यूम के साथ, एक हाई वॉल्यूम के साथ एक ब्रेकआउट दे तो सोचिएगा एक बड़ा धमाका जरूर देखने को मिलेगा, क्योंकि पहले ही रेलवे कंपनीज के ऊपर एक बुलिश सिचुएशन देखने को मिला है, क्योंकि बजट जो आएगा तो रेलवे गवर्नमेंट के ऊपर ही सबसे ज़्यादा अच्छा खासा बजट देखने को मिलेगा, तो जिसके लिए R B N L, I R F C, rail sorry RailTel, तो और साथ ही साथ आरकॉम, ये सारे कंपनीज लगातार भागते चले जा रहे हैं। तो उसी सेक्टर में इंडियन रेलवे सॉरी IRCTC भी एक रेलवे कंपनी है, तो उसका भी ग्रोथ होना और भागना तो मतलब बढ़ेगा ही, क्योंकि सेम सेक्टर का सारे कंपनीज भाग रहे हैं। तो एंटी लेवल से अगर मैं टारगेट तक देखूँ तो ऑलमोस्ट यहाँ पे जो टारगेट निकल कर आ रहा है मेरा 38%, ये 38% टारगेट लेकर चलूँगा। आपके क्या ओपिनियन है इसके ऊपर जरूर कमेंट्स करना। और हाँ, मैंने ट्रेड क्यों लिया, सिर्फ टेक्निकली चार्ट पैटर्न देख को देखकर ट्रेड नहीं लिया। इस कंपनी के ऊपर देखिए म्यूचुअल फंड क्या कर रहा है, कंटिन्यूसली एक हाई ग्रोथेबल बाइंग कर रहा है, मतलब हाई वॉल्यूम के साथ बाइंग कर रहा है। तो सेलिंग जितना हो रहा है उससे दुगना, दुगना नहीं तीन गुना ज़्यादा यहाँ पे बाइंग हो रहा है। तो इसका मतलब अच्छा खासा एक बाइंग होने के कारण शेयर में एक मैसिव मोमेंटम जर्नी भी देखने को मिले। साथ ही साथ आप कंपनी के फाइनेंशियल डिटेल्स के बारे में चर्चा करो तो पिछले डेटा भी देखेंगे तो सेल्स में कोई भी कमियां देखने को नहीं मिलेगा। एक्सपेंस कंपनी कंट्रोल में रखे, उस बेसिस में नेट प्रॉफिट लगातार एक अलग लेवल का ग्रोथ होता देखने को मिले। ये सारे पॉइंट पॉजिटिव होने के कारण कंपनी में एक, एक बुलिश फील्ड हमेशा बनता रहता है। हाँ, दिसंबर का रिजल्ट आने वाला है कब, सॉरी दिसंबर क्वार्टर का रिजल्ट कब आएगा, तो दिसंबर क्वार्टर का रिजल्ट आएगा सेवेंथ ऑफ फरवरी, तो उस तारीख को रिजल्ट आएगा, तो उसको याद रखना। उस तारीख को फिर से यहाँ पे कंपनी के ऊपर अच्छा खासा रिजल्ट आएगा। इस तरीके से कुछ इंफॉर्मेशन और रिपोर्ट के माध्यम से देखने को मिला है। तो रिजल्ट जब आएगा तो आपको पता ही चल जाएगा, क्योंकि यहाँ पे आप ध्यान से देखिएगा रिजल्ट अच्छा खासा आने का एक अंदाजा आपको मिल जाएगा। आप टीटीएम देखेंगे तो टीटीएम में आपको अगर प्रॉफिट दिखे तो सोचना क्वार्टरली अच्छा खासा रिजल्ट आने का चांसेस रहेगा। तो अभी रिजल्ट क्या होगा, कितना प्रॉफिट हो गया, कितने लॉस होंगे, सब कुछ आपको देखने को मिलेगा जब रिजल्ट सामने पब्लिश हो जाएगा। तो इस कंपनी के ऊपर मैं बुलिश हूँ, क्योंकि कंपनी के सेल्स का ग्रोथ, प्रॉफिट का ग्रोथ और रिटर्न ऑफ इक्विटी सब कुछ बेस्ट है, जिसके लिए कंपनी लास्ट थ्री इयर्स में और वन ईयर्स में अच्छा खासा धमाका रिटर्न दिया। तो कोई बात नहीं, कंपनी इसके ऊपर आपका क्या ओपिनियन है मुझे जरूर कमेंट्स करना, क्योंकि इंस्टीट्यूशन इस कंपनी के ऊपर लगातार कंटिन्यू कर रहा है और खुद के होल्डिंग को बढ़ाते चले जा रहा है। जैसे एफ I S के पास साढ़े पाँच परसेंट था, आज वो बढ़ के साढ़े सात परसेंट हो गया। डी एस के पास साढ़े पाँच परसेंट था, वो बढ़ के आज, आज साढ़े ग्यारह से बारह परसेंट हो गया। तो एक अलग लेवल का पॉजिटिविटी देखने को मिले है। तो नेक्स्ट जो कंपनी है उसके बारे में चर्चा करूँ, उसका नाम है जोमेटो लिमिटेड। देखिए जोमेटो के जो रिजल्ट है वो पिछले बार का जो रिजल्ट है, बहुत दिनों के बाद कंपनी दो बार दो क्वार्टर्स में प्रॉफिट किया। एक फर्स्ट क्वार्टर मतलब क्वार्टर वन में कंपनी दो करोड़ का प्रॉफिट किए और क्वार्टर टू में कंपनी थर्टी सिक्स करोड़ का प्रॉफिट किया। और अभी एक बात सुनने को मिल रहा है कि कंपनी क्वार्टर थ्री में भी अच्छा खासा रिजल्ट करने का अनाउंसमेंट आने वाला है। तो होगा क्या वो तो आपको बाद में पता चलेगा, क्योंकि मुझे नहीं लग रहा है कि उतना खास रिजल्ट आएगा। फिर भी रिजल्ट के मामले में पॉजिटिव आने का चांसेस भी है, क्योंकि कंपनी का जो पिछले सालों का जो रिजल्ट था, अभी टीटीएम के बारे में बात करूँ, आप देख सकते हैं टीटीएम के बारे में बात करूँ तो कंपनी का लॉसेस कम देखने को मिला है, तो इसका मतलब प्रॉफिट रिजल्ट आने का चांसेस भी देखने को मिल सकता है। अभी रिजल्ट कैसे होगा वो तो आपको बाद में पता चलेगा, मगर कंपनी का सेल्स का ग्रोथ बहुत तगड़ा है, उस बेसिस में कंपनी अच्छा खासा प्रॉफिट भी जनरेट कर रहा है, तो जिस बेसिस में अच्छा खासा प्रॉफिट आने का चांसेस भी देखने को मिल सकता है। एक साल में कंपनी अच्छा खासा रिटर्न दिया 150% के आसपास, तो एक अलग लेवल का कंपनी परफॉर्मेंस करके दिखाया, जिसके कारण कंपनी के ऊपर एक बुलिश फील्ड और बुलिश मोमेंटम देखने को मिल सकता है। बाकी इस कंपनी के ऊपर आप किस तरीके से सोचते हैं जरूर कमेंट्स करना, क्योंकि जोमेटो कोई छोटे मोटे कंपनी नहीं है, एक लाख करोड़ के ऊपर मार्केट कैप है इसका, और कंपनी आज शायद लॉसेस कंपनी है, फ्यूचर में वो प्रॉफिटेबल होने का दम रखते हैं। तो जब प्रॉफिट होगा तब आप निवेश करेंगे, अगर ये सोच रहे हैं तो आपके डिसीजन जरूर उसी तरीके से होना चाहिए। और हाँ, इस कंपनी के ऊपर इस बार देखेंगे तो सी डब्ल्यू I P में कंपनी 12 करोड़ के आसपास पैसा लगा चुके हैं। और एक कुछ पॉइंट्स पॉजिटिव होने के कारण इस कंपनी के ऊपर एक ट्रेड बना था, जो मैंने ट्रेड कंटिन्यू कर रहा हूँ। मेरे ट्रेड बहुत पहले से हो चुके थे। आपको मैं बता दूँ, कंपनी बहुत दिनों के बाद यहाँ पे देखिए शोल्डर कम हेड कम शोल्डर बना और फाइनली देखिए यहाँ पे ब्रेकआउट हुआ और ब्रेकआउट होने के बाद धीरे धीरे करके ऊपर गया और इस लेवल को टच करने के बाद एक रिवर्सल किया था। तो इस, इस ये जो लेवल है, ये लेवल कौन सा लेवल है? प्रीवियस अगर डेटा देखेंगे तो ये लेवल कंपनी के लिए स्ट्रांगली क्या था, एक स्ट्रांगली रे, रेजिस्टेंस था और उस, उसके साथ साथ एक सप्लाई जोन था। अभी रेजिस्टेंस और सप्लाई जोन किसको कहा जाता है? जिस लेवल से, ध्यान देना, जिस लेवल से बिग क्रैश होता है तो उस लेवल को रेजिस्टेंस कम सप्लाई जोन कहा जाता है। तो वहाँ पे जाकर शेयर तो रुकेंगे ही, तो उसके बाद वहाँ पे रुका, उसके बाद करेक्शन हुआ और जब भी यहाँ पे हैमर जैसे कैंडल बनाकर फिर से रिवर्सल किया, इसका मतलब बायर बहुत ज़्यादा एक्टिव है ऊपर जाने के लिए। तो मेरे हिसाब से टारगेट अचीव होने के एक सौ साठ रुपीज़ में इसका टारगेट है। मैं टारगेट लेकर चल रहा हूँ, जो मेरे एंट्री लेवल करीबन नाइन्टी नाइन रुपीज़ के हंड्रेड रुपीज़ के आसपास है। तो 160 तक जाए तो मुझे 58% के आसपास टारगेट मिलने का चांसेस है। और टारगेट होने का ज़्यादा पॉसिबिलिटीज़ इसीलिए है क्योंकि कंपनी का प्रीवियस जो स्विंग हाई है तो उसी लेवल के नीचे एंट्री बना है, तो इसका मतलब हायर पॉसिबिलिटी है इसका टारगेट होने का। तो मैं रिक्वेस्ट करूंगा इस कंपनी के ऊपर फोकस रखिए और आपके क्या ओपिनियन है जरूर मुझे कमेंट्स करिए, क्योंकि मेरे वीडियो हमेशा सीखने के लिए होते हैं, सारे चीज़ समझने के लिए होते हैं। कोई भी मेरे तरफ से बाय एंड सेल का रिकमेंडेशन नहीं होता है। तो प्लीज़ एक बार काम आपको किसी भी कंपनी के ऊपर काम करना है तो आपके ओपिनियन के हिसाब से करिए, आपका जो एडवाइज़र है उसके साथ बातचीत करके काम करिए। ब्लाइंडली किसी को फॉलो मत करिए, मुझे भी नहीं, क्योंकि हर किसी का अलग-अलग ओपिनियन होता है। अगर मेरे वीडियो में कुछ सीखने को मिले, वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक करना और आप कौन सा कंपनी के ऊपर वीडियो देखना चाहते हैं वो भी मुझे कमेंट्स करके बता सकते हैं। तो नेक्स्ट जो कंपनी है उसके नाम आप देख सकते हैं, सिंक्लेयर्स होटल्स लिमिटेड। तो एक कंपनी एक बहुत बड़ा अपडेट दिया, कंपनी जल्द से जल्द आपको BONUS देने वाला है, वो भी, वो भी 29 तारीख को, और 29 तारीख को आपको BONUS मिलेगा हर एक के बदले एक शेयर। तो इसके लिए आप स्टडी करना, उसके बाद कोई डिसीजन है तो जरूर मुझे कमेंट्स करके बताना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।